हेलो दोस्तों, कैसे आप लोग? मैं उम्मीद करता हूँ कि आप अच्छे होंगे और आपका पढ़ाई भी अच्छा चल रहा होगा। तो आज एक छोटा सा ये टॉपिक लेकर के आया हूँ विटामिन के बारे में। जो भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है वो सब मैं इसमें डिस्कस कर दूंगा। आपको पाँच से सात मिनट में टॉपिक क्लियर हो जाएगा और आपकी अगर परीक्षा में यहाँ से कोई क्वेश्चन आता है तो बन जाएगा। मैं लास्ट में एक trick भी बताऊंगा जिसकी वजह से आपका सभी के सभी नाम याद रहेगा। अभी पहले मैं एक बार आपको बता देता हूँ। इसका PDF भी मैं आपको दे दूंगा, आप ले लीजिएगा, नीचे लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ से, ताकि आप दो तीन बार रिवीजन कर सकें। चलिए आज का पहला क्वेश्चन देखते हैं, Vitamin A. विटामिन अगर मैं ए की बात करूं तो सबसे पहले बात जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इसमें बनता है कि इसका रासायनिक नाम क्या है, तो रेटिनॉल इसका रासायनिक नाम है। ये आपके टिप्स पे होना चाहिए। दूसरा कि इसके कमी से क्या होता है, तो रतौंधी होता है। मतलब अगर Vitamin A का कमी हो जाए तो उसको कम दिखने लगता है, रतौंधी हो जाता है। इसका स्रोत क्या है, तो गाजर, दूध, अंडा और फल है इसका स्रोत। लेकिन सबसे ज़्यादा जो Vitamin A मिलता है वो गाजर में मिलता है। तो कभी-कभी ये भी क्वेश्चन बनता है कि सबसे अधिक Vitamin A किस में मिलता है, तो गाजर में मिलता है। देखिए अब बी वन देखिए, विटामिन बी वन देखिए ये बी वन भी है और कभी-कभी इसको बी भी लिख करके देगा, तो आप कंफ्यूज मत होइए क्योंकि ये बी का सीरीज है, इसीलिए बी को यहाँ बी वन से शुरू किया है। तो इसका रासायनिक नाम क्या है, तो थायमीन इसका रासायनिक नाम है। और इसके कमी से क्या-क्या होता है, तो इसके कमी से बेरी बेरी होता है, ठीक है। इसका स्रोत क्या है, तो मूंगफली, आलू और सब्जी, जो हरी सब्जी होता है वो। अगर आप इन चीज़ों का सेवन करते हैं तो आपको विटामिन बी का कमी नहीं होगा, ठीक है। और अगर गाजर, दूध, अंडा का सेवन करते हैं तो Vitamin A का कमी आपको नहीं होगा, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। देखिए आगे क्या है, vitamin B two. B two का ये जो नाम जो है राइबोफ्लेविन, ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। ये कई बार पूछा गया है कि विटामिन बी टू का रासायनिक नाम क्या है, तो राइबोफ्लेविन, ठीक है। तो और इसका कमी से क्या होता है, तो इसकी कमी से त्वचा का फटना, जैसे कि नहीं देखते हैं ठंडे के मौसम में लोग का गाल फटने लगता है, तो इसके मतलब क्या है कि उसके अंदर विटामिन बी टू का कमी हो गया है, ठीक है। इसका स्रोत क्या है, तो अंडा, दूध और हरी सब्जी। हरी सब्जी में तो सब कुछ मिल जाता है लगभग, हरी सब्जी खाता है उसको इस सब विटामिन का कमी बहुत कम होता है, ठीक है। तो इसका स्रोत ये हो गया। आपको सबसे ज़्यादा याद रखना है इसका रासायनिक नाम जो है ये राइबोफ्लेविन। अब देखिए इसका विटामिन बी थ्री की बात करते हैं। विटामिन बी थ्री का अगर मैं बात करूं तो इसका रासायनिक नाम है नियासिन, ठीक है, ये भी इम्पोर्टेंट है इसका नाम। तो आप देखिए अगर आपको हम थोड़ा सा एगो यहाँ वर्ड बताऊं जिससे आप इसको याद रखिएगा, तो ये क्या है, विटामिन बी थ्री है। थ्री है मतलब क्या है, तीन है, हिंदी में क्या बोलते हैं, तीन, यही बोलते हैं ना। तो इस तीन में क्या है, यहाँ पे नौ है और यहाँ पे भी देखिए नियासिन में भी क्या है, नौ है। तो जब आप एक से दो बार पढ़िएगा तो आपको ये चीज़ें इससे कनेक्ट हो जाएगा, कनेक्ट हो जाएगा तो आपका नाम ही याद रह जाएगा, ठीक है। इसके कमी से क्या होता है, तो मंद बुद्धि या बाल सफ़ेद होना, ये सब इसके कमी से होता है। लेकिन अगर इसका स्रोत देखें तो ये मांस, दूध और टमाटर, मूंगफली, अगर इन सब चीज़ों का आप सेवन करते हैं तो आपको बी थ्री का कमी नहीं होगा, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं।
देखिए विटामिन बी फाइव का बात करते हैं तो इसका रासायनिक नाम भी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जब मिलान करने के लिए देता है तो सबका इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो इसका क्या नाम है, बी फाइव। यहाँ देखिए फाइव है, फाइव मतलब क्या, पाँच, पाँच हो गया। आपको पाँच से क्या याद रखना है कि पाँच, पाँच और पेंटो, आपको कनेक्ट करना है चीज़ों को, पाँच पेंटो, पाँच पेंटो, तो इसका नाम क्या है, पेंटोथिनिक, पेंटोथिनिक अम्ल। तो आपको ये भी कनेक्ट हो जाएगा, जब दो से तीन बार आपको पढ़िएगा इसको कि पाँच पेंटो, तो आपको ये कनेक्ट हो जाएगा नाम, ठीक है। इसके कमी से क्या होता है, तो दाद, प्लेग्रा रोग, ऐसे तरह का रोग हो जाता है इसकी कमी से। लेकिन इसका स्रोत क्या है, तो मांस, मूंगफली और आलू, मतलब जो हरी सब्जी है वो। अगर इन चीज़ों का आप, आप अगर इन चीज़ों का आप सेवन करते हैं तो आपको विटामिन बी फाइव का कमी नहीं होगा। यहाँ पे एक्चुअली बी फाइव नहीं, ये बी सिक्स हो जाएगा, ठीक है। आप इसको सिक्स कर लीजिएगा, टाइपिंग में मिस्टेक हो गया है, ठीक है। इसका रासायनिक नाम क्या है, तो पायरोडॉक्सिन। आप एक को याद रखिएगा, जैसे विटामिन बी फाइव को अगर याद रखते हैं पेंटोथिनिक, तो आपको ये पायरोडॉक्सिन अपने आप ऑप्शन में आपको पता चल जाएगा कि बी सिक्स का है। तो दोनों अगर याद नहीं है तो अगर इसको कम से कम याद रखिए कि फाइव पेंटो, फाइव पाँच पेंटो, ठीक है। अब इसके कमी से क्या हो जाता है, तो एनीमिया और त्वचा रोग हो जाता है। इसका स्रोत क्या है, तो दूध, मांस और हरी सब्जी है। स्रोत कम पूछा जाता है, लेकिन ज़्यादातर आपको ये पूछा जाए कि कमी से क्या होता है, तो बी सिक्स की कमी से एनीमिया होता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन। देखिए यहाँ विटामिन एच और बी सेवन, ठीक है, इसका रासायनिक नाम क्या है, तो बायोटीन, इसका रासायनिक नाम है बायोटीन। इसके कमी से क्या होता है, तो मतलब बीमारी हो जाता है, लकवा या जो बोलते हैं शरीर में बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा है, तो ये विटामिन बी सेवन की कमी से ही होता है। अब यहाँ पे एक फिर यहाँ टाइपिंग मिस्टेक है, यहाँ बी ट्वेल्व आप कर लीजिएगा, ठीक है, विटामिन बी ट्वेल्व है, बी ट्वेल्व, ठीक है। इसका रासायनिक नाम पता नहीं एग्जाम में कितना बार पूछा गया है, बड़ी फेवरेट है एग्जाम का इसका रासायनिक नाम, ठीक है। तो इसका रासायनिक नाम क्या है, तो साइनो कोबालमिन, साइनोकोबालमिन इसका रासायनिक नाम है। तो ये आपको याद रखना। इसके कमी से क्या होता है कि रक्त क्षीणता हो जाता है, ठीक है, रक्त में कमी हो जाता है इसके कमी से, ठीक है। उसके बाद क्या होता है, इसका स्रोत क्या है, तो मांस, कलेजी और दूध, मतलब जो महत्वपूर्ण सामान है ये खाइएगा। अगर मांस खाइएगा, कलेजी खाइएगा, जैसे कि बोलते हैं ना कि कोई भी चीज़ का, मुर्गा का या मतलब मछली का या खस्सी का, तो वो सब चीज़ें से ये चीज़ें ज़्यादा मिलता है, मतलब इन चीज़ों में ज़्यादा स्रोत होता है। अगर इन चीज़ों का आप सेवन करते हैं तो कभी भी विटामिन बी ट्वेल्व का कमी शरीर में नहीं होगा, रक्त क्षीणता जैसे प्रॉब्लम नहीं आएगा, ठीक है। आगे देखिए vitamin B C L, B vitamin C, vitamin C, ठीक है, ये फेवरेट क्वेश्चन है, ठीक। देखिए इसका रासायनिक नाम क्या है, तो एस्कर्बिक एसिड। अब इसके साथ एक क्या लगा देता है, आ, मतलब एस्कर्बिक, एस्कर्बिक एसिड इसका नाम है, ठीक है, और इसके साथ एक लगा देगा और एसिटिक एसिड जो इसका नहीं होता है, ठीक है। तो आप इन दोनों में कभी-कभी कंफ्यूजन अगर कर जाते हुएगा तो क्लियर रखिएगा क्या कि एस्कर्बिक एसिड जो है वो Vitamin C है, एस्कर्बिक एसिड Vitamin C. इसके कमी से क्या होता है, तो स्कर्वी हो जाता है, ठीक है।
और मसूड़ा का फूलना, जैसे कि नहीं देखते हैं कि जैसे कि ब्रश उरस करते समय देखते हैं कि दांत थोड़ा फूल गया रहता है, तो ये Vitamin C का कमी से होता है। अगर आप नींबू उम्बू आंवला उवला दो तीन दिन खाते हैं अच्छे से तो ये चीज़ें आपको कंट्रोल हो जाएगा, ठीक है। इसका स्रोत क्या है, आंवला, नींबू, संतरा। देखिए सबसे मैक्सिमम जो Vitamin C होता है किसमें होता है, मैक्सिमम की अगर बात करें तो आंवला में होता है। ये भी क्वेश्चन कई बार पूछा गया कि सबसे ज़्यादा Vitamin C किसमें है, तो आंवला में। ऐसा नहीं, कई बार लोग नींबू टिक लगा देते हैं, ऑप्शन में रहता है, तो नींबू नहीं, अगर आंवला प्रेजेंट है तो सबसे पहले हमें आंवला में टिक लगाना है, ठीक है। और Vitamin D का देखिए, डी का रासायनिक नाम क्या है, तो कैल्सीफेरॉल। कैल्सी, ये मैं आगे एक trick दूंगा जिससे आपको याद हो जाएगा, कैल्सीफेरॉल। इसके कमी से क्या होता है, रिकेटस हो जाता है, ठीक है। और इसका स्रोत क्या है, तो सूर्य का प्रकाश जो हमें फ्री में मिलता है। Vitamin D एक ऐसा स्रोत है जो सूर्य भगवान से हमें मिलता है और फ्री में मिलता है। Vitamin D सूर्य के प्रकाश से सबसे ज़्यादा मिलता है। ऐसे तो दूध और अंडा से भी मिलता है, लेकिन सबसे ज़्यादा सूर्य प्रकाश से मिलता है, ठीक है। अब नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट Vitamin E का बात करते हैं, तो इसका क्या, इसका रासायनिक नाम क्या है, तो टेकोफेरॉल। टेकोफेरॉल इसका रासायनिक नाम है। इसके कमी से क्या होता है, तो नपुंसकता हो जाता है, ठीक है। इसका स्रोत क्या है, तो हरी सब्जी, मक्खन, दूध, ये सब खाते रहिए तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, ठीक है। Vitamin K की बात करते हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो इसका नाम क्या है, फिलोक्विन। मतलब इसमें हम जो भी क्वेश्चन डिस्कस करते हैं सब के सब इंपॉर्टेंट है, सब परीक्षा में पूछा गया। तो फिलोक्विन इसका रासायनिक नाम है, ठीक है। इसके कमी से क्या होता है, तो रक्त का थक्का न बनना। अगर किसी के शरीर में Vitamin K का कमी है तो उसके शरीर में रक्त का थक्का नहीं बनता। अगर मान लीजिए कि उसका थोड़ा सा अगर उंगली कट जाता है तो वहाँ से हमेशा रक्त बहते ही रहेगा ज़्यादा टाइम तक, क्योंकि जल्दी थक्का नहीं बनता, ये प्रॉब्लम होता है, ठीक है। इसका स्रोत की अगर मैं बात करूँ तो अगर टमाटर, हरी सब्जी, दूध ये सब अगर खा रहे हैं तो आपके शरीर में इन चीज़ों का कमी नहीं होगा। तो विटामिन तो यही था। अब मैं आपको एक छोटा सा trick बता देता हूँ जिसके वजह से आप उन चीज़ों को याद रख पाइएगा, मतलब आपको याद रखने में हेल्प मिलेगा। ऐसे तो मैं हमेशा बोलता हूँ कि बहुत ज़्यादा trick को फॉलो ना करें, क्योंकि अगर आप सोचिए खुद, अगर आप दस गो नाम का एनालिसिस नहीं कर सकते हैं तो आप कैसे चीज़ों को इतना बड़ा सिलेबस को एग्जाम में कवर करके रखिएगा। तो इसीलिए चीज़ों को समझ कर, एनालिसिस करके, चीज़ों को कनेक्ट करके, वर्ड टू वर्ड कनेक्ट करके याद रखने की कोशिश कीजिए। तो चलिए मैं छोटा सा एक trick है मैं आपको बता ही देता हूँ, ठीक है। देखिए trick क्या है, रथ पर एक टॉफी, रथ पर क्या है, एक टॉफी, ठीक है। अब आपको यहाँ से Vitamin A यहाँ से मिल गया, Vitamin A का रासायनिक नाम, Vitamin B यहाँ से मिल गया। आई पर जो है ना इसका कोई मतलब नहीं, ठीक है, पर खत्म हो जाएगा, ये वर्ड कनेक्ट करने के लिए दिया गया, ठीक है। ये आपको Vitamin C दे देगा, ये Vitamin D दे देगा, ठीक है, ये Vitamin E दे देगा और ये vitamin K दे देगा, ठीक है। अब बाकी बी के सीरीज जो था जैसे तीन पाँच, इस सबको तो हम आपको ऑलरेडी कनेक्ट करा दिए हैं। तो देखिए जैसे कि विटामिन जैसे यहाँ र से क्या बन जाएगा, तो आपको बताए थे क्या इसका Vitamin A का रासायनिक नाम रेटिनॉल, और यहाँ पे थ से क्या बन जाएगा तो थाइमिन बन जाएगा। यहाँ ए से क्या बन जाएगा तो एस्कॉर्बिक एसिड, ये बताए थे आपको हम, ठीक है। यहाँ अब डी, डी के लिए डी और ई में लोग कन्फ्यूजन करता है, तो डी का नाम किससे हो जाएगा, क से हो जाएगा तो कैल्सीफेरॉल हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे अब आपको अब ये पता चल जाएगा कैल्सीफेरॉल हो जाएगा, ठीक है। और Vitamin E, अब यहाँ पे टॉफी है तो Vitamin E किससे, टॉ से हो जाएगा, तो टॉ से क्या होता है टेकोफेरॉल, जो अभी आपको यहाँ पे दिख भी रहा है स्क्रीन पे भी, ठीक है। और लास्ट में क्या आया तो फी आया, फी से क्या होता है फिलोक्विन होता है। तो आपको ये सब याद रख लीजिएगा एक दो बार, ठीक है, आपको याद हो जाएगा। आपको ऐसे याद रखना कि जैसे कि रथ पे क्या होता है एक दूल्हा बैठा होता है, लेकिन यहाँ पे दूल्हा नहीं, दूल्हा को क्या बना दिया उसके साली लोग उसका टॉफी बना दिया है, ठीक है। तो आप इसको याद रख लीजिएगा ऐसे, ठीक है, थोड़ा फनी वे में आपको याद भी रहेगा। तो चलिए, कैसा लगा वीडियो, अगर आपको अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिएगा और हमारे साथ जुड़े रहिए, हम बहुत अच्छे कंटेंट आपको देंगे। और thanks for watching, okay bye, जय हिंद।